हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel GS from basics में। और आज हम लेके आए हैं daily current affairs एक अक्टूबर 2022 के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। साथ ही हम बात करेंगे इनके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में भी। और गाइस, आज की PDF File आप हमारे telegram ग्रुप, Whatsapp Group या डिस्क्रिप्शन बॉक्स के लिंक से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और गाइस, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ आपको daily current affairs के साथ साथ वीकली current affairs भी अवेलेबल होता रहेगा। इसके अलावा जो जीएस की मेन मेन वीडियोज़ हैं वो भी आपको अवेलेबल हो जाएंगी। तो चलिए गाइस, शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो। तो आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिवर्ष हृदय दिवस कब मनाया जाता है? तो हृदय दिवस मनाया जाता है 29 सितंबर को। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। और हृदय दिवस की शुरुआत हुई थी सन 2000 में। और अगर हम बात करें विश्व हार्ट ऑर्गेनाइजेशन, इसका हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। और हृदय अगर देखा जाए हमारे शरीर में रक्त परिसंचरण तंत्र का एक महत्वपूर्ण अंग है। और रक्त परिसंचरण तंत्र की जो खोज की थी वो विलियम हार्वे के द्वारा की गई थी। और जो मनुष्य का हृदय होता है वो लगभग एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है और एक मिनट में लगभग सत्तर एम एल रक्त का जो अगर बात आती है पंप करता है। और अगर हम बात करें कि हृदय की जांच के लिए कौन सा टेस्ट होता है तो ईसीजी अगर देखा जाए हृदय की जांच के लिए होता है। लेकिन अगर बात आती है ईईजी तो इलेक्ट्रो एन्सेफेलोग्राम ये मस्तिष्क की जांच के लिए होता है। और अगर बात करें पेसमेकर तो पेसमेकर भी हमारा हृदय से संबंधित है। और जो हमारे शरीर का रक्त परिसंचरण तंत्र होता है ये एक बंद तंत्र होता है। तो ये सभी बातें आपको याद रखनी है। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस देश के जूरोंग रोवर को मंगल ग्रह पर अरबों साल पहले आई बाढ़ के सबूत मिले हैं? तो जूरोंग रोवर ये है चाइना का, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। और एक चाइना ने अपना मिशन भेजा था तियान वेन, तो तियान when first mission भेजा था और उसी में जूरोंग रोवर गया था। और जूरोंग का मतलब होता है प्राचीन अग्नि देवता। और ये रोवर गया था तियांग वेन प्रथम में और ये चीन के द्वारा भेजा गया था और इसी ने मंगल ग्रह पे अरबों साल पहले आई बाढ़ के सबूत ढूंढे हैं। और अगर हम बात करें कि परसीवेरेंस रोवर किसका है तो वो अमेरिका का था। और भारत ने अगर हम भेजें तो एक मॉम मिशन था जो P S L V C twenty five से भेजा गया था, जो मिशन मंगल के नाम से भी जाना जाता है, भारत द्वारा भेजा गया था। और भारत एकमात्र ऐसा देश है जो अपने पहले ही प्रयास में सफलतापूर्वक मंगे, मंगल ग्रह पर पहुंच गया।
और अगर हम बात करें अमेरिका की स्पेस एजेंसी नासा है, जापान की जाक्सा है और रूस की रॉसकॉस्मोस है। इसके अलावा भारत की अगर हम बात करें तो भारत की है हमारी इसरो। नेक्स्ट हमारा अगला क्वेश्चन, देश का पहला कोचिंग हब कहाँ विकसित किया जा रहा है? तो देश का पहला कोचिंग हब जयपुर में विकसित किया जा रहा है, यानी ऑप्शन ए इसका हमारा राइट आंसर है। और जयपुर में भी एक जगह है प्रताप नगर, तो प्रताप नगर में पहला कोचिंग हब विकसित हो रहा है। और ये सभी प्रकार की सुविधाएं देगा, चाहे वो कोचिंग के लिए हो या वो स्टूडेंट्स के लिए हो, जैसे खाने की, पानी की या आने जाने की सुविधा, तो ये सभी प्रकार की सुविधाएं उपलब्ध कराएगा। और जयपुर में ही हमारे देश का सबसे बड़ा ओपीडी टावर बन रहा है, सबसे ऊंचा ओपीडी टावर बन रहा है जयपुर में। और अगर हम बात करें कि राजस्थान सरकार की एक योजना चल रही है फ्री कोचिंग के लिए अनुप्रति योजना। और अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश की फ्री कोचिंग के लिए अभ्युदय योजना है और झारखंड की है सारथी योजना। और जयपुर में भारत का दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बन रहा है और पहला जो है वो हमारा गुजरात का मोटेरा स्टेडियम है, जो क्रिकेट के स्टेडियम है। तो ये सभी बातें आपको याद रखनी है। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, 28 सितंबर 2022 को किसे वर्ष 2021 के लिए राष्ट्रीय लता मंगेशकर सम्मान प्रदान किया गया? तो ये सम्मान जो प्रदान किया गया है 2021 की बात आती है तो 2021 में सम्मान मिला है कुमार शानू को, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। और अगर हम बात करें शैलेंद्र सिंह, तो शैलेंद्र सिंह को मिला था 2019 के लिए और कुमार शानू को मिला है 2021 के लिए। और अगर हम बात करें इसी में ही आनंद मिलिंद, तो आनंद मिलिंद को मिला था 2020 के लिए। इसके अलावा जो लता मंगेशकर थी, इनका जन्म हुआ था इंदौर में और इन्हें भारत का सर्वोच्च सम्मान 2001 में मिला था भारत। और इन्हें Legion the Honour award France का सबसे सर्वोच्च सम्मान भी है, वो भी लता मंगेशकर जी को दिया गया था। और भारत का पहला लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार जो दिया गया है, ये दिया गया था हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को, तो इनका नाम भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, 28 सितंबर 2022 को किसे भारत का महान्यायवादी नियुक्त किया गया? तो अगर बात आती है महान्यायवादी, महान्यायवादी आर्टिकल 76 के अंतर्गत आता है और ये एक ऐसा व्यक्ति होता है जो संसद में किसी भी बैठक में भाग तो ले सकता है, परंतु उसमें इसे वोट डालने का अधिकार नहीं होता और ये भारत की किसी भी अदालत में जाके सुनवाई कर सकता है। और अभी तक हमारे भारत के जो महान्यायवादी थे वो थे के के वेणुगोपाल, लेकिन अब इनके स्थान पर जो बनेंगे वो बनेंगे आर वेंकट रमणी। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो गया। अब हमारे नए बनेंगे आर वेंकट रमणी और ये हमारे पंद्रहवें नंबर के होंगे और इनसे पहले थे के के वेणुगोपाल, वो थे चौदहवें नंबर के। और अगर हम बात करें भारत के पहले एम सी शीतलवाड़, तो भारत के पहले महान्यायवादी थे एम सी शीतलवाड़, इनके नाम भी आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, 28 से 29 सितंबर 2022 तक विश्व हरित अर्थव्यवस्था शिखर सम्मेलन WGES का आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका आयोजन दुबई में किया गया, यानी ऑप्शन ए इसका हमारा राइट आंसर है। और यहीं पर अगर हम देखें तो यहीं पर हमारा वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के रूप में इसका आयोजन किया गया और ये पर्यावरण और आर्थिक विकास की बात करता है। और इस बार इसका आठवां संस्करण था जो ग्रीन इकोनॉमी की बात करता है। और इसके लिए इसमें चार स्तंभ भी दिए गए हैं। चार स्तंभ में अगर बात आती है हमारा युवा, युवा के अलावा अगर हम बात करें वित्त यानी फंडिंग की बात आती है, पैसों की, और तीसरी बात आती है खाद्य, और खाद्य के अलावा सबसे इंपॉर्टेंट हमारा ऊर्जा। तो ये चार स्तंभ दिए गए ग्रीन इकोनॉमी को डेवलप करने के लिए और उसी के लिए विश्व हरित अर्थव्यवस्था सम्मेलन हुआ, ये हुआ दुबई में। अब दुबई यानी संयुक्त अरब अमीरात की बात आती है तो विश्व की पहली पेपरलेस सरकार यूएई की है और होप मिशन यूएई ने भेजा था मंगल ग्रह के लिए, जिसमें जापान ने सहायता करी थी। और राशिद मिशन चंद्रमा पर रोवर भेजा जा रहा है, तो ये राशिद मिशन भी यूएई का है। तो ये सभी आपको याद रखने हैं। और अभी हमने कल ही देखे थे तो जो यूएई के नए प्रधानमंत्री बने वो बने हैं मोहम्मद बिन सलमान, इनका नाम भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, 28 सितंबर 2022 को जयंती पटनायक का निधन हो गया, वे थे। तो जयंती पटनायक ये भारत की पहली राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष थी और 90 वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया। और ये वर्तमान में लोकसभा की सांसद भी थी। तो इसी वजह से ये अगर बात आती है ऑप्शन सी हमारा, ये एक राजनेता थी और ये राष्ट्रीय महिला आयोग की प्रथम अध्यक्ष थी। और अगर हम बात करें वर्तमान में राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष रेखा शर्मा, और जयंती पटनायक का जो निधन हुआ ये हुआ 90 साल की उम्र में, तो और ये थी एक राजनेता, यानी ऑप्शन सी इसका राइट आंसर। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, 29 सितंबर 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहाँ पर दुनिया के पहले सीएनजी टर्मिनल का शिलान्यास किया? तो ये भावनगर गुजरात में इन्होंने सीएनजी टर्मिनल का शिलान्यास किया। ये भारत का और दुनिया का पहला सीएनजी टर्मिनल है जो भावनगर गुजरात में हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा इसका शिलान्यास किया गया। अब अगर हम बात करें सीएनजी, तो सीएनजी को बोलते हैं कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, यानी संपीड़ित प्राकृतिक गैस। और इसमें मुख्यतः जो पाया जाता है वो हमारा मीथेन पाया जाता है और हमारे जो घर में एलपीजी होती है इसमें ब्यूटेन तथा प्रोपेन होता है। अब गुजरात की बात आती है तो गुजरात की जो तट रेखा है वो भारत की सबसे लंबी तट रेखा है गुजरात की ही। इसके अलावा अगर हम बात करें गुजरात की, तो गुजरात में अभी हाल ही में एक हमारा ट्रेडिशनल मेडिसिन सेंटर खोला गया था, तो ये जामनगर गुजरात में खोला गया था। और इसके अलावा अगर हम बात करें तो गुजरात में ही अगर देखा जाए तो गुजरात में स्टील स्लैग वाली सड़क हमारी सूरत में बनी थी और भारत का पहला बुलेट ट्रेन का स्टेशन भी सूरत में बना था। और अगर हम ऊर्जा से संबंधित बात करें तो बिहार के पूर्णिया में पहला एथेनॉल संयंत्र खुला। और अगर हम बात करें इंदौर में पहला बायोमास सीएनजी प्लांट खुला और खांडवा में पहला बायोमास हाइड्रोजन संयंत्र खुला। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट वाले थे जो आपको याद रखने हैं। इसके अलावा अभी हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अहमदाबाद में अटल ब्रिज का भी उद्घाटन किया था। तो ये सभी बातें आपको याद रखनी है। नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस देश की Samantha Cristoforetti international space station की कमान संभालने वाली पहली यूरोपीय महिला बन गई? तो पहली यूरोपीय महिला जो बनी, ये बनी है इटली देश की, यानी ऑप्शन डी, और इनका नाम है समंथा क्रिस्टोफोरेटी। और ये इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की कमान संभालने वाली पहली यूरोपीय बनी है, यानी कि पहली गैर अमेरिकी महिला बनी है। और जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है ये यूएस और रशिया के द्वारा कंबाइन रूप से बनाया गया था, लेकिन अभी हाल ही में रशिया ने घोषणा की थी कि 2024 से पहले पहले ये उसे छोड़ देगा और वो अपना एक अलग बना लेंगे। और अगर बात आती है इटली की, तो इटली की अभी हमारी नई प्रधानमंत्री बनी थी हमारी जॉर्जिया मेलोनी। ये इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है, इनका नाम भी इम्पोर्टेंट है। और अगर हम बात करें इसरो और नासा का एक संयुक्त मिशन है निसार, तो निसार में अगर देखा जाए तो जो हमारा एक जो आर्टिफिशियल हमारा राडार है तो उसका फुल फॉर्म है निसार का नासा सिंथेटिक अपार्चर राडार। तो ये नासा और इसरो का एक संयुक्त मिशन है, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन, 30 सितंबर से 2 अक्टूबर 2022 तक पर्यटन पर्व 2022 पर्यटन महोत्सव का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो इसका आयोजन मुंबई में किया जाएगा, यानी ऑप्शन सी इसका हमारा राइट आंसर है। और मुंबई जो बसा हुआ है वो सालसेट द्वीप पर बसा हुआ है, तो सालसेट द्वीप का नाम आपको याद रखना है, बड़ा इंपॉर्टेंट नाम है क्योंकि सालसेट द्वीप अक्सर पेपर में पूछा जाता है। और मुंबई है हमारा महाराष्ट्र में, और महाराष्ट्र के सीएम ने ही इसका उद्घाटन किया है जो है वर्तमान में एकनाथ शिंदे, और जिसमें इनके साथ में थे हमारे वर्तमान संस्कृति मंत्री जी किशन रेड्डी, इनके साथ ही थे। इसके अलावा महाराष्ट्र के अगर देखा जाए स्पीकर जो हैं वो भारत के सबसे युवा स्पीकर हैं जिनका नाम है राहुल नार्वेकर, तो इनका नाम भी आपको याद रखना है। और ये जो पर्यटन उत्सव है ये छत्रपति शिवाजी महाराज जो संग्रहालय, वस्तु संग्रहालय, वहाँ पर इसका आयोजन किया गया और ये अमृत महोत्सव का ही भाग है। तो ये सभी बातें आपको याद रखनी है। तो ये थे हमारे आज के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। और गाइस आज की वीडियो की हमारी PDF File आप हमारे telegram ग्रुप, Whatsapp Group और डिस्क्रिप्शन बॉक्स के लिंक से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और गाइस वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you guys, thanks for watching.